हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का Electrical Acharya में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर फोर में capacitor के बारे में। प्रीवियस लेसन्स में हमने रेजिस्टर्स और इंडक्टर्स के बारे में डेप्थ में पढ़ा था और आज के इस लेसन में हम लोग capacitor को जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने Inductor के बारे में पढ़ा था, जहां मैंने आपको बताया था कि Inductor एक ऐसा डिवाइस है जो कि एनर्जी को मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में स्टोर करता है। यानी Inductor एक एनर्जी स्टोरिंग डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में स्टोर करता है। कुछ इसी तरह से capacitor भी एक एनर्जी स्टोरिंग डिवाइस है, एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट है, जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किस फॉर्म में स्टोर करता है? ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को चार्ज के फॉर्म में स्टोर करता है। हम सभी जानते हैं कि जब हम इलेक्ट्रिकल चार्ज की बात करते हैं, इलेक्ट्रिकल चार्ज की हम लोग बात करते हैं, तो हमारे पास दो तरह के चार्जेस होते हैं। कौन-कौन से? पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज। तो एक capacitor ऐसा डिवाइस होता है जो कि इन्हीं पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को अपने अंदर स्टोर कर सकता है। तो जब हम capacitor की बात करेंगे तो हम कह सकते हैं कि capacitor is a passive two terminal electrical component that stores potential energy in the form of electrical field और इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, चलिए अब हम लोग अगर capacitor के सिंबल की बात करें तो कैपेसिटर्स को हम अलग-अलग सिंबल से दिखा सकते हैं based on the type of capacitor. For example, जब भी हम capacitor की बात करते हैं तो या तो capacitor आपका फिक्स टाइप हो सकता है या फिर वेरिएबल टाइप हो सकता है। तो फिक्स टाइप ऑफ capacitor को दिखाने के लिए हम लोग इस सिंबल का इस्तेमाल करते हैं, जबकि वेरिएबल capacitor को दिखाने के लिए हम लोग इस सिंबल को दिखाते हैं। दोस्तों फिक्स्ड और वेरिएबल capacitor को भी हम लोग फर्दर क्लासीफाई कर सकते हैं, जो कि हम आगे आने वाले स्लाइड्स में देखेंगे। पर इन जनरल कैपेसिटर्स दो तरह के होते हैं, पोलराइज्ड और नॉन पोलराइज्ड। पोलराइज्ड और नॉन पोलराइज्ड से क्या मतलब है? Example के लिए इस capacitor को देखिए, यहाँ पे जो लेफ्ट वाली ये जो आर्म है इसके ऊपर आप देखेंगे कि माइनस का सिंबल दिखाया गया है, यानी ये जो टर्मिनल है, ये वाला जो टर्मिनल है, इस पे हमें हमेशा नेगेटिव पोलैरिटी रखनी है, जबकि जो दूसरा टर्मिनल है वहां पे हम लोग पॉजिटिव पोलैरिटी अप्लाई करते हैं। तो इस तरह के कैपेसिटर्स जिनमें पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल पहले से ही डिफाइंड होते हैं, इस तरह के कैपेसिटर्स को हम लोग कहते हैं पोलराइज्ड capacitor. जबकि जो दूसरे तरह के कैपेसिटर्स होते हैं जिनमें पॉजिटिव या नेगेटिव टर्मिनल्स फिक्स नहीं होते हैं, हम कहीं पे भी इसको लगा सकते हैं, उस तरह के कैपेसिटर्स को हम लोग नॉन पोलराइज्ड capacitor कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, दो तरह के कैपेसिटर्स हैं, पोलराइज्ड और नॉन पोलराइज्ड। पोलराइज्ड capacitor कौन से होंगे? जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल फिक्स होता है, जबकि नॉन पोलराइज्ड capacitor में प्लस और माइनस का कोई चक्कर नहीं होता, आप इसको सीधा उल्टा कैसे भी कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। वेरिएबल capacitor के अगर हम example की बात करें तो यहाँ पे ये देखिए एक वेरिएबल capacitor है, यानी इसमें हम लोग capacitor की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। Capacitor की वैल्यू को चेंज कैसे किया जाता है या आगे हम लोग देखेंगे। दोस्तों capacitor को कंडेंसर के नाम से भी जाना जाता है, यानी capacitor कह लीजिए या कंडेंसर कह लीजिए, एक ही बात है। तो कुछ लोग इसे कंडेंसर कहते हैं, कुछ लोग इसे capacitor भी कहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि एक capacitor काम कैसे करता है। दोस्तों capacitor को बनाने के लिए हमें दो मेन चीजों की रिक्वायरमेंट है। दो, ये दो मेन चीजें क्या है? पहला है कंडक्टिव प्लेट्स, यानी दो कंडक्टिव प्लेट्स की हमें रिक्वायरमेंट होगी और सेकंड जो चीज हमें चाहिए वो है डायइलेक्ट्रिक मटेरियल। अब आपके मन में ये डाउट आ सकता है कि ये डायइलेक्ट्रिक मटेरियल होता क्या है। दोस्तों, डायइलेक्ट्रिक मटेरियल एक खास तरह का मटेरियल होता है जिसके अंदर चार्ज को स्टोर करने की क्षमता होती है। यानी जब इस डायइलेक्ट्रिक मटेरियल के अक्रॉस इलेक्ट्रिकल वोल्टेज अप्लाई किया जाता है तो ये डायइलेक्ट्रिक मटेरियल अपने अंदर चार्ज को स्टोर कर सकता है। तो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल जनरली करंट को कंडक्ट नहीं करते हैं। इसके example पेपर है, माइका है और इस तरह के बहुत सारे अलग-अलग डायइलेक्ट्रिक मटेरियल इस्तेमाल में लाए जाते हैं। एयर भी एक तरह का डायइलेक्ट्रिक मटेरियल ही होता है। ऑलराइट, अब आप इस सिंबल को देखिए, यहाँ पे हमने बीच में एक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल का इस्तेमाल किया है और इस डायइलेक्ट्रिक मटेरियल के दोनों तरफ हमने क्या लगाया है, इस डायइलेक्ट्रिक मटेरियल के दोनों तरफ मेटालिक प्लेट्स लगाई गई हैं और हमारा capacitor रेडी है। तो capacitor को अगर हमें समझना है तो हम कैसे समझ सकते हैं? Capacitor एक बर्गर की तरह होता है। बर्गर में क्या होता है, देखिए बर्गर में दोनों तरफ से आपके पास ब्रेड होती है, तो ये ऊपर और नीचे ब्रेड होगी और बीच में क्या होता है बर्गर में, बीच में बर्गर में आपका स्टफिंग होती है, राइट। तो बीच में यहाँ पे पनीर की स्टफिंग है। इसी तरह से कुछ आपका capacitor भी काम करता है। Capacitor में ऊपर और नीचे क्या होते हैं, ऊपर और नीचे कंडक्टिव प्लेट होती है, मेटल की प्लेट्स होती हैं, राइट, कोई भी कंडक्टिव मटेरियल हो सकता है। और बीच में, बीच का ये जो एलिमेंट है ये क्या है आपका, डाइलेक्ट्रिक है। तो एक सिंपल capacitor बनाने के लिए हम लोग दो मेटालिक प्लेट्स को जब डाइलेक्ट्रिक से सेपरेट कर देते हैं तो हमारा एक capacitor रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे ये है आपका गर्मा-गर्म capacitor. ओके, capacitor की सिंबल की बात करें तो जैसा हमने पीछे स्लाइड्स में भी देखा, capacitor को हम इस सिंबल से डिनोट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे ये जो हमने capacitor बनाया है, जैसे ही इस capacitor को हम लोग एक वोल्टेज सोर्स के साथ कनेक्ट करते हैं, मतलब यहाँ पे मैंने इस capacitor को एक बैटरी के साथ कनेक्ट किया है, तो जैसे ही हम लोग इस capacitor को बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसके दोनों एंड्स पे इलेक्ट्रिकल charge store होना शुरू हो गया है। यानी एक एंड पे अगर हम लोग यहाँ पे ध्यान से देखें, इस एंड पे पॉजिटिव charge store हुआ है, जबकि राइट हैंड साइड पे आप देखेंगे कि कौन सा charge store हो रहा है, नेगेटिव charge store हो रहा है। तो ये जो capacitor है, मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि capacitor इलेक्ट्रिकल चार्ज को स्टोर करता है। Capacitor की जो प्लेट हमने पॉजिटिव टर्मिनल से लगाई थी वहां पे पॉजिटिव charge store हुआ, और जो प्लेट हमने नेगेटिव साइड पे लगाई थी वहां पे नेगेटिव charge store हुआ। Capacitor में स्टोर होने वाले चार्ज की जो एसआई यूनिट है उसे हम लोग कूलम में नापते हैं और इसको डिनोट करने के लिए कैपिटल सी का इस्तेमाल किया जाता है। एक capacitor कितना charge store कर सकता है इस चीज को नापने के लिए, मापने के लिए हम लोग कूलम का इस्तेमाल करते हैं। इसकी एसआई यूनिट कूलम होती है। चलिए अब हम बात करते हैं types of capacitor की, यानी capacitor किन किन अलग अलग types में अवेलेबल है। तो जनरली क्लासिफिकेशन अगर हम करें तो हम फिक्स्ड और वेरिएबल इन दो क्लासेस में capacitor को डिफाइन कर सकते हैं, या फिर इन दो कैटेगरीज में हम लोग कैपेसिटर्स को बांट सकते हैं। जब हम फिक्स कैपेसिटर्स की बात करते हैं तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया कि नॉन पोलर और पोलर ये दो कैटेगरी होंगी। दोबारा से रिवाइज करते हैं, नॉन पोलर कौन से capacitor होते हैं, जिसमें capacitor की जो लेग्स होते हैं, जो टर्मिनल्स होते हैं, उसमें पोलैरिटी का कोई चक्कर नहीं है, प्लस और माइनस आप कहीं पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। जबकि पोलराइज्ड capacitor में प्लस और माइनस टर्मिनल पहले से ही डिफाइंड होते हैं।
दोस्तों नॉन पोलर कैपेसिटर्स में अगर हम types की बात करते हैं तो ceramic, porcelain, glass, paper, polymer, ये सभी non polar type of capacitor होते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये सब मटेरियल क्या चीजें हैं, ये सब डायइलेक्ट्रिक के types हैं, यानी कंडक्टिंग प्लेट्स के बीच में डायइलेक्ट्रिक मटेरियल कौन सा इस्तेमाल किया गया है उसके बेसिस पे ये सारे क्लासिफिकेशंस किए गए हैं। जबकि पोलर कैपेसिटर्स की जब हम बात करते हैं तो इसमें इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स आते हैं। अगेन इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स भी तीन अलग-अलग कैटेगरीज में हो सकते हैं, एल्युमिनियम, ईडीएलसी और टेंटुलम। तो ये हमारे पोलर टाइप ऑफ capacitor के types हुए। अब बात करते हैं वेरिएबल कैपेसिटर्स में। वेरिएबल कैपेसिटर्स में हमारे पास दो कैटेगरी है, एयर कैपेसिटर्स और ट्रिमर कैपेसिटर्स। तो यहाँ पे हमने कैपेसिटर्स के टाइप देखे। तो ये जो चार्ट है, ये चार्ट आपको बहुत मदद करेगा capacitor के types को आइडेंटिफाई करने में, तो इसको ध्यान से देख लीजिए और इस चार्ट को आप अपने नोट्स में भी रख सकते हैं। चलिए कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। जैसे सिरामिक capacitor की बात करें तो आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे सिरामिक capacitor कुछ इस तरह का देखने को हमें मिलता है, और पोर्सिलिन capacitor, ग्लास, पेपर और पॉलीमर। तो ये सभी कैपेसिटर्स आप अलग-अलग सर्किट्स में देखेंगे। अगर आपके पास कोई भी पीसीबी बोर्ड अवेलेबल है तो उसे खोल के देखिए और आइडेंटिफाई कीजिए कि इनमें से कौन सा capacitor आप अपनी आंखों से पहचान सकते हैं। जबकि पोलराइज्ड इलेक्ट्रोलाइटिक capacitor की अगर हम लोग बात करें तो वो कुछ इस तरह से नजर आते हैं। तो ये भी बहुत कॉमन है, आपने कई सारे सर्किट्स में इस तरह के कैपेसिटर्स देखे होंगे। जबकि वेरिएबल कैपेसिटर्स में एयर capacitor और ट्रिमर कैपेसिटर्स कुछ इस तरह से नजर आते हैं। तो दोस्तों ये थे types of capacitor. अब एप्लीकेशंस की बात करते हैं। दोस्तों बेस्ड ऑन डायइलेक्ट्रिक मटेरियल, यानी अलग-अलग डायइलेक्ट्रिक मटेरियल की वजह से जो कैपेसिटर्स होते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स चेंज हो जाते हैं, उनकी चार्ज को स्टोर करने की जो कैपेसिटी होती है वो वेरी होती है, वोल्टेज स्टोरेज कैपेसिटी वेरी होती है। तो हम लोग अलग-अलग डायइलेक्ट्रिक मटेरियल की मदद से अलग-अलग तरह के कैपेसिटर्स बना सकते हैं और बेस्ड ऑन दैट हम लोग उसे अलग-अलग एप्लीकेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम लोग बात करें पेपर capacitor की, तो इसमें दो कैटेगरीज आती हैं, फॉइल टाइप और मेटलाइज्ड टाइप। और इसमें जो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल यूज किया जाता है वो इम्प्रेग्नेटेड पेपर होता है। ये एक स्पेशल टाइप का पेपर होता है जिसपे हम लोग इम्प्रेग्नेशन करते हैं। ये खास तरह की टेक्निक है capacitor को बनाने के लिए और इसको हम लोग रोल्ड फॉइल्स के फॉर्म में कंस्ट्रक्ट करते हैं, यानी सिलेंड्रिकल शेप देते हैं। इस तरह के कैपेसिटर्स का जो capacitance होता है वो 0.001 से लेके 1 माइक्रोफैरेड की रेंज के बीच में होता है और इसकी जो रेटेड वोल्टेज है वो 200 वोल्ट से 1600 वोल्ट तक अवेलेबल है और ये डीसी वोल्टेज है, राइट। तो यहाँ पे पेपर capacitor पे आप देख सकते हैं कि इसका जो capacitance रेंज है वो काफी कम होता है और रेटेड वोल्टेज जो है वो 200 से लेके 1600 वोल्ट डीसी तक अवेलेबल है। इस तरह के capacitor को इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? मोटर स्टार्टिंग के लिए हम लोग इस तरह के capacitor यूज करते हैं। पंखों में आपने देखा होगा, पंखे में जो व्हाइट कलर का जो capacitor लगा होता है उसे कंडेंसर भी कहते हैं, राइट। तो वो जो कंडेंसर होता है या वो जो capacitor होता है वो आपका पेपर टाइप capacitor होता है। P of correction, power supply filters और बहुत सारी एप्लीकेशंस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ capacitor जो है वो प्लास्टिक फिल्म capacitor है। इसे हम लोग जनरल पर्पस एप्लीकेशन के लिए रेडियो सर्किट्स में, एसी मोटर्स में और कई सारी एप्लीकेशंस में यूज कर सकते हैं।
अब आप देख सकते हैं कि बेस्ड ऑन डाइलेक्ट्रिक मटेरियल, मतलब प्लास्टिक फिल्म capacitor में हमने कौन सा मटेरियल यूज किया है उसके बेसिस पे हम लोग अलग-अलग capacitance और अलग-अलग रेटेड वोल्टेज अचीव कर पाते हैं और इसी capacitance और रेटेड वोल्टेज के आधार पे हम लोग उसकी एप्लीकेशन भी डिफाइन करते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक खास चीज जो मैं आपके ध्यान में लाना चाहूँगा वो है दिस मेटलाइज्ड पॉलीप्रोपिलीन। तो मेटलाइज्ड पॉलीप्रोपिलीन एक खास तरह का ये मटेरियल है, तो इस तरह के capacitors जो होते हैं वो पावर फैक्टर करेक्शन में भी इस्तेमाल में लाए जाते हैं। तो ये सारे एप्लीकेशंस आप जस्ट एक बार गो थ्रू कर लीजिए, सारे याद करने की जरूरत नहीं है, बट हमें एक बेसिक आइडिया होना चाहिए। ओके, अब सिरामिक capacitors की बात करें तो सिरामिक capacitors जो है ये काफी लो वैल्यू के capacitors होते हैं, जिसे हम लोग अगेन जनरल पर्पस एप्लीकेशंस के लिए यूज करते हैं, पर इनका जो वोल्टेज रेंज है वो काफी हायर वोल्टेज रेंज तक ये अवेलेबल है। और सबसे ज्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले जो capacitors होते हैं वो इलेक्ट्रोलाइटिक और माइका टाइप के capacitors होते हैं। इलेक्ट्रोलाइटिक capacitors जैसा हमने पहले भी पढ़ा, ये एक पोलराइज टाइप ऑफ capacitor है जो कि लोअर वैल्यूज में अवेलेबल है और इनका इस्तेमाल हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, लाउड स्पीकर्स और बहुत सारे एप्लीकेशंस में करते हैं। दोस्तों अगर हम लोग माइका capacitors की बात करें तो माइका capacitors एक लोअर वोल्टेज रेंज में अवेलेबल है और इसमें जो इनका अवेलेबल capacitance है वो 5 पिकोफैरेड से लेके 10,000 पिकोफैरेड तक के बीच में रहता है और इसको हम लोग हाई फ्रिक्वेंसी एप्लीकेशंस के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि अलग-अलग टाइप के capacitors उनकी properties के हिसाब से हम लोग अलग-अलग एप्लीकेशंस में यूज करते हैं। तो ये चार्ट एक रेफरेंस के लिए है कि हमें एक बेसिक आइडिया होना चाहिए कि किस तरह के capacitor का इस्तेमाल कौन सी एप्लीकेशन में किया जाता है। दोस्तों capacitance की जब हम लोग बात करते हैं तो capacitance क्या होता है? तो capacitance किसी भी मटेरियल की वो कैपेसिटी होती है या वो एबिलिटी होती है जिसकी वजह से वो अपने अंदर इलेक्ट्रिकल चार्ज को स्टोर कर सकता है। या फिर अगर मैं इसे दूसरे टर्म्स में कहूँ तो हम ऐसे कह सकते हैं द एबिलिटी और capacity to store energy in the form of electrical charge is called capacitance, right. तो कोई भी मटेरियल जो अपने अंदर इलेक्ट्रिकल चार्ज को स्टोर कर सकता है उसकी इस एबिलिटी को हम लोग capacitance का नाम देते हैं। Capacitance को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग कैपिटल सी के सिंबल का इस्तेमाल करते हैं और अगर हम लोग यूनिट ऑफ capacitance की बात करें तो capacitance को नापने की जो यूनिट है उसको हम लोग फेरेड का नाम देते हैं और इसको हम लोग कैपिटल एफ की मदद से दिखाते हैं। दोस्तों फेरेड जो है वो capacitance की एक काफी बड़ी यूनिट है। यूजुअली जो एनर्जी स्टोरेज कैपेसिटी होती है किसी भी मटेरियल की वो काफी छोटी मात्रा में होती है, काफी कम मात्रा में होती है। उसके कंपैरिजन में फेरेड एक बहुत बड़ी यूनिट है। इसीलिए प्रैक्टिकल capacitors के ऊपर जब भी आप देखेंगे तो आपको जो वैल्यू है वो माइक्रोफैरेड या फिर पिकोफैरेड या मिलीफैरेड के फॉर्म में देखने को मिलती है। Capacitor से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो हमें याद रखना है वो है C is equal to Q upon V, यानी capacitance is equal to charge upon voltage. किसी भी मटेरियल का या किसी भी capacitor का अगर हमें capacitance निकालना है तो हम इस फॉर्मूले की मदद से निकाल सकते हैं। दोस्तों ये फॉर्मूला कई सारे एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, इससे रिलेटेड कई सारे न्यूमेरिकल्स आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जरूर देखेंगे। तो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें याद रखना है, C is equal to Q by V। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि capacitance को नापने के लिए हम लोग फेरेड का इस्तेमाल करते हैं, पर फेरेड एक बहुत बड़ी यूनिट है, इसीलिए प्रैक्टिकल कैपेसिटर्स जब आप देखेंगे, एक्चुअल किसी भी capacitor को आप उठाएँगे तो आप पाएँगे कि जनरली उस पे जो उसकी capacitance वैल्यू है वो माइक्रोफैरेड या फिर पिकोफैरेड में दर्शाई जाती है। दोस्तों capacitance से जुड़ा हुआ एक और जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो है C is equal to epsilon A by D। इसका क्या मतलब है? यहाँ पे C जो है वो capacitance है और एप्सिलॉन का क्या मतलब है? यहाँ पे एप्सिलॉन आपका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, और ये डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हर एक मटेरियल का अलग-अलग होता है। एयर के लिए जो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है, यानी एयर का जो एप्सिलॉन वैल्यू हम लेते हैं वो वन मान के चलते हैं। तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हर एक मटेरियल का हम लोग एयर के रिस्पेक्ट में नापते हैं। अगर एयर का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हमने वन डिफाइन किया तो हवा के मुकाबले किसी एक दूसरे मटेरियल में कितनी डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी है, इसी से हम उस मटेरियल की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को मेजर कर पाते हैं, राइट। ए से क्या होता है? ए हमारा यहाँ पे एरिया है, एरिया ऑफ द प्लेट्स। मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था कि capacitor को बनाने के लिए हम दो कंडक्टिंग प्लेट्स लेते हैं, तो इन दोनों कंडक्टिंग प्लेट्स का जो भी एरिया होगा उस एरिया को हम लोग ए से डिनोट करते हैं, और डी, डी क्या है? डिस्टेंस बिटवीन प्लेट। तो इन दोनों प्लेट्स के बीच में जितना भी डिस्टेंस होगा वो हमारा स्मॉल डी से हम लोग डिनोट कर रहे हैं। तो किसी भी capacitor का जो capacitance है वो तीन मेन चीजों पर डिपेंड करता है। तीन मेन चीजें क्या है? सबसे पहला है एप्सिलॉन। एप्सिलॉन मतलब डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, यानी इस capacitor के बीच में capacitor बनाने के लिए जो आपने डाइलेक्ट्रिक मटेरियल लिया है उस डाइलेक्ट्रिक मटेरियल का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की क्या वैल्यू है, इस वैल्यू पे डायरेक्टली डिपेंड करेगा क्या आपका capacitance. तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उतना ज्यादा आपके capacitor का capacitance होगा। ऑल राइट, सेकंड वैल्यू है एरिया ऑफ द प्लेट्स, यानी आपके capacitor का जो capacitance होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपके प्लेट्स के ओवरलैपिंग एरिया से। अब ये ओवरलैपिंग एरिया क्या है? देखिए यहाँ पे प्लेट नंबर वन, ये आपकी प्लेट नंबर वन है और ये प्लेट नंबर टू है। तो इन दोनों प्लेट्स के बीच में जितना भी ओवरलैपिंग एरिया होगा, यानी ये जो दो प्लेट्स हैं ये एक दूसरे के ऊपर अगर आप रखें तो जितना भी कॉमन एरिया होगा वो एरिया इनका ओवरलैपिंग एरिया कहलाता है। तो दो प्लेट्स का जो भी कॉमन एरिया होता है उस कॉमन एरिया से हमारा जो capacitance है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जितना ज्यादा बड़ा एरिया होगा इन दोनों प्लेट्स का उतनी ही उतना ही ज्यादा हमारा capacitance बनेगा, राइट। तीसरा जो फैक्टर है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो है डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स, यानी आपके capacitor का जो capacitance है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स.
दोनों प्लेट्स, प्लेट नंबर वन जो आपकी प्लेट नंबर वन थी और प्लेट नंबर टू है, तो ये दोनों प्लेट्स एक दूसरे से जितनी ज्यादा दूरी पे होंगे उतना ही capacitance आपका वीक होता जाएगा। तो अब आप बहुत इजीली समझ गए होंगे कि अगर आपको किसी भी capacitor का capacitance चेंज करना है तो आप क्या कर सकते हैं, आइदर आप डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, आप प्लेट्स के बीच का ओवरलैपिंग एरिया बढ़ा घटा सकते हैं, या फिर प्लेट के बीच का डिस्टेंस बढ़ा घटा सकते हैं। Example के लिए मान लीजिए कि यहाँ पे ये एक प्लेट ए है, राइट, और ये आपकी प्लेट बी है, यानी आपने दो मेटेलिक प्लेट्स ली, प्लेट ए और प्लेट बी, और इसके बीच का जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल है वो क्या है, एयर है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि एयर भी एक डाइलेक्ट्रिक मटेरियल है, यानी एयर भी इलेक्ट्रिकल चार्ज को स्टोर कर सकता है, वो भी एयर भी डाइलेक्ट्रिक मटेरियल की तरह काम करता है, राइट। अब आप देखिए कि प्लेट ए और प्लेट बी के बीच में कितना ओवरलैपिंग एरिया है, यानी इन दोनों के बीच का जो ओवरलैपिंग एरिया है वो कौन सा एरिया है। तो इन दोनों प्लेट्स के बीच का जो ओवरलैपिंग एरिया है वो सिर्फ इतना है, यानी कॉमन एरिया, जो वो हिस्सा जो प्लेट ए और प्लेट बी के बीच में कॉमन हो उसी को हम लोग ओवरलैपिंग एरिया कहते हैं। तो मान लीजिए कि इस केस में जो हमारा इफेक्टिव capacitance बना उसे हमने नाम दिया सी वन, राइट। और एक सेकंड केस लेते हैं, अगेन हमने ए और बी को एक साथ प्लेस किया, ठीक है। अब हमने क्या करा है, इस केस में हमने ओवरलैपिंग एरिया को क्या कर दिया, बढ़ा दिया। कैसे बढ़ा दिया कि हमने बिल्कुल पैरेलल ही दोनों ए और बी को रखा है। तो अब, अब हम ओवरलैपिंग एरिया देखें तो अब ओवर इफेक्टिव ओवरलैपिंग एरिया क्या है, तो आपको दिख रहा होगा कि इफेक्टिव ओवर, ओवरलैपिंग एरिया पहले के मुकाबले बढ़ गया है। तो हमारा जो capacitance बनेगा इस केस में मान लीजिए हैं सी टू बनेगा। तो आप इसको इजीली समझ सकते हैं कि सेकंड केस में जो capacitance बनेगा वो पहले केस के मुकाबले ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि सेकंड केस में ओवरलैपिंग एरिया हमारा ज्यादा है। तो ये चीज ध्यान रखनी है कि हम लोग capacitance को बढ़ा घटा सकते हैं इन तीनों फैक्टर में से, पहला, दूसरा और तीसरा, यानी डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को चेंज करके, ओवरलैपिंग एरिया को चेंज करके, या फिर डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स, यानी ये जो दो प्लेट्स हैं अगर इन दोनों प्लेट्स को हम आगे पीछे मूव करें, मतलब इसको ऊपर और नीचे मूव करेंगे तो भी इसका डिस्टेंस चेंज हो जाएगा, तो भी हमारा capacitance चेंज हो जाएगा। तो इन तीनों फैक्टर में से कोई भी फैक्टर चेंज करके हम लोग capacitor का capacitance बदल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे फैक्टर डिटरमाइनिंग capacitance में मैंने ये तीनों पॉइंट्स आपको एक्सप्लेन कर दिए। चौथा और पांचवा जो पॉइंट है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है capacitor के केस में, तो इसको हम लोग जनरली नेग्लेक्ट करके चलते हैं। टेम्परेचर और रेजिस्टेंस ऑफ द प्लेट से भी आपका capacitance वेरी हो सकता है, पर प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस पे इससे बहुत कम फर्क पड़ता है, इसलिए ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस में हम इन दोनों वैल्यूज को, टेम्परेचर और रेजिस्टेंस को नेग्लेक्ट करके चलते हैं। तो आइडियली अगर आपसे कोई पूछेगा कि हमारा जो capacitance है वो किन चीजों से अफेक्ट होता है, तो हमारा जो capacitance है वो तीन मेन फैक्टर से अफेक्ट होता है। कौन सा? एप्सिलॉन, ए और डी। तो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये दोनों फॉर्मूले हमें याद रखने हैं। कौन कौन से? एक ये फॉर्मूला और इससे पहले हमने पढ़ा C is equal to Q by V, ये फॉर्मूला, ये दोनों फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में आने वाले हैं, इन दोनों को हमें ध्यान से याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं capacitive reactance. Capacitive reactance क्या होता है दोस्तों? हमने Resistor और Inductor वाले चैप्टर में पढ़ा था कि Resistor और Inductor करंट के फ्लो को अलग-अलग तरह से अपोजिशन प्रोवाइड कराते हैं। हमें ये तो पता ही है कि Resistor करंट के फ्लो को पूरी तरह से अपोज कराता है, जबकि Inductor क्या करते हैं, Inductor करंट के चेंज को अपोज करते हैं। इसी तरह से एक एसी करंट को जो अपोजिशन एक capacitor के द्वारा प्रोवाइड करा जाता है, इसी अपोजिशन को हम लोग capacitive reactance के नाम से बुलाते हैं। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, जैसे Resistor करंट के फ्लो को अपोज करता है, ये कॉन्स्टेंटली करंट के फ्लो को अपोज करता है, एसी करंट हो या डीसी करंट हो। Resistor की इस प्रॉपर्टी को हम लोग किसके नाम से जानते हैं, रेजिस्टेंस के नाम से जानते हैं। Inductor एसी करंट के फ्लो को जो अपोजिशन प्रोवाइड कराता है उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं, उस अपोजिशन को हम लोग इंडक्टिव रिएक्टेंस के नाम से जानते हैं। इसी तरह से capacitor करंट के फ्लो को जो अपोजिशन प्रोवाइड करता है, इस अपोजिशन को हम लोग capacitive reactance के नाम से जानते हैं। तो इसी चीज को अगर हम लोग दूसरे शब्दों में कहना चाहें तो हम कह सकते हैं the opposition offered to the flow of current by a capacitor is called as capacitive reactance. और इसको दर्शाने के लिए हम लोग XC का इस्तेमाल करते हैं। इंडक्टिव रिएक्टेंस को दिखाने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते थे, XL, right. और capacitive reactance को दिखाने के लिए हम XC का इस्तेमाल करते हैं। इसका फॉर्मूला क्या है, XC is equal to one by two pi F C, right. तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, XC is equal to one by two pi F C. XL का क्या फॉर्मूला था, टू पाई एफ एल। बहुत सही पहचाना आपने। तो ये दोनों फॉर्मूले हमें बार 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 आप जितनी बार इसे रिपीट करेंगे तो आपको ये फॉर्मूले अपने आप ही याद हो जाने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे ये जो टर्म है टू पाई एफ, एफ से हमारा क्या मतलब है, एफ होती है फ्रीक्वेंसी, जो भी आपकी सप्लाई फ्रीक्वेंसी है वो हम यहाँ पे लिखेंगे। और सी क्या है आपका, सी आपका capacitance की वैल्यू है, ठीक है। तो इसी इन दोनों वैल्यूज से हमें XC की वैल्यू मिल जाएगी, राइट। टू पाई तो कांस्टेंट होता है। ओके, यहाँ पे ये जो टू पाई एफ है इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं जो कि नाम है ओमेगा, राइट। तो ओमेगा से भी हम लोग टू पाई एफ को दिखाते हैं, ये एक कांस्टेंट है तो टू पाई एफ को हम लोग ओमेगा के रूप से भी दर्शाते हैं। तो यही चीज मैंने यहाँ पे लिखी हुई है कि omega is equal to two pi F, तो ये चीज हमें याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब capacitor ग्रुपिंग की बात करते हैं। दोस्तों एक सर्किट में हम लोग capacitor को कई अलग-अलग तरह से लगा सकते हैं। जो भी हमारी डिजायर्ड capacitance है उसे पाने के लिए कैपेसिटर्स को आप सीरीज, parallel और अलग-अलग तरह के कॉम्बिनेशंस में लगा सकते हैं। तो जनरली जब हम कैपेसिटर्स को सीरीज या parallel में लगाते हैं तो कैसे हम इक्विवेलेंट capacitance को कैलकुलेट कर सकते हैं, चलिए इसको समझते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं parallel ग्रुपिंग की। parallel ग्रुपिंग का मतलब क्या है, अगर एक सर्किट में बहुत सारे कैपेसिटर्स पैरेलली कनेक्ट हो तो हमारा टोटल capacitance की वैल्यू क्या होगी, या फिर हमारा जो इक्विवेलेंट capacitance होगा वो क्या होगा। तो जनरली ऐसा किया क्यों जाता है, क्यों हमें parallel में कैपेसिटर्स लगाने हैं? तो अगर हमारी जो capacitance की रिक्वायर्ड वैल्यू है वो हायर capacitance हमें चाहिए, तो हायर capacitance पाने के लिए हम लोग बहुत सारे कैपेसिटर्स को पैरेलल में कनेक्ट कर देते हैं। तो अगर आपके बहुत सारे कैपेसिटर्स पैरेलल में कनेक्टेड हैं तो हमारा जो इक्विवेलेंट capacitance बनेगा उस सर्किट का वो कैसा बनेगा, इंडिविजुअल कैपेसिटर्स का जो इक्विवेलेंट सम होगा वही हमारा इक्विवेलेंट capacitance होगा। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आपने यहाँ पे वन माइक्रोफैरेड का एक capacitor लगाया और इसके पैरेलल में भी आपने वन माइक्रोफैरेड का एक और capacitor लगाया, तो आपने दो कैपेसिटर्स वन वन माइक्रोफैरेड के पैरेलल में लगाए, तो हमारा जो इक्विवेलेंट capacitor होगा उसकी वैल्यू क्या होगी, सी इक्विवेलेंट बराबर हो जाएगा वन माइक्रोफैरेड जमा वन माइक्रोफैरेड, यानी टोटल हमें दो माइक्रोफैरेड का capacitance ए और बी के बीच में मिलेगा। तो बहुत आसान है, अगर कैपेसिटर्स पैरेलली कनेक्टेड होते हैं तो उनका जो इक्विवेलेंट capacitance होता है वो जुड़ जाता है। इंडिविजुअल कैपेसिटेंसेस को हम जोड़ के इक्विवेलेंट capacitance निकाल सकते हैं। अब बात आती है सीरीज ग्रुपिंग की। अगर आपके capacitor series कनेक्टेड है तो हमें इक्विवेलेंट capacitance कैसे निकालना है। सीरीज कनेक्टेड ग्रुप में जब हमें इक्विवेलेंट capacitance निकालना होता है दो पॉइंट्स के बीच में, तो इसको निकालने का जो बहुत एक आसान सा फॉर्मूला है, जैसे हमने रजिस्टर्स के केस में देखा था, कैसे याद कीजिए, मान लीजिए कि आपके पास दो रजिस्टर्स पैरेलल में है, आर वन और आर टू, तो ये दो रेजिस्टेंस आपके पैरेलल में है और यहाँ पे हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना था, तो हम कैसे निकालते थे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो वन बाई आर इक्विवेलेंट किसके बराबर होता है, one by R one plus one by R two, है ना। और अगर बहुत सारे रेजिस्टेंस ऐसे पैरेलल में है तो हम क्या करते थे, सभी को इसी तरह से जोड़ के हम लोग इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालते थे। सेम फॉर्मूला इस्तेमाल किया जाता है कैपेसिटर्स के सीरीज ग्रुपिंग के लिए। तो आप देखिए, अगर आपको सीरीज कनेक्टेड कैपेसिटर्स का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है तो आप सेम फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए, इंडिविजुअल capacitance का रेसिप्रोकल लीजिए, सबको ऐड कीजिए, ये किसके बराबर होगा, इक्विवेलेंट capacitance के रेसिप्रोकल के बराबर में, राइट। बहुत आसानी से आप लोग सीरीज और पैरेलल ग्रुपिंग को सॉल्व कर सकते हैं कैपेसिटर्स के लिए। तो आई होप ये इतना आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज आती है कैपेसिटर्स की कलर कोडिंग। इसका क्या मतलब है दोस्तों, कई बार कैपेसिटर्स के ऊपर डायरेक्टली उनकी वैल्यू ना लिखकर अलग-अलग वैल्यूज के कलर कोड कर दिए जाते हैं। यानी जिस तरह से रेजिस्टर्स के ऊपर आपने देखा था कि अलग-अलग कलर के कलर बैंड्स होते हैं, इसी तरह से कई बार कुछ कैपेसिटर्स में आपको कलर कोडिंग भी देखने को मिल सकती है। तो इस कलर कोडिंग का क्या मतलब है, जिस तरह से हमने रजिस्टर्स की कलर कोडिंग को सॉल्व किया था, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे कैपेसिटर्स की कलर कोडिंग को भी हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमारे पास एक, दो, तीन, चार और पांच, टोटल पांच कलर बैंड दिए गए हैं। तो जैसे हमने रजिस्टर के केस में देखा था, पहले के जो हमारे कलर बैंड्स होते हैं वो हमें सिग्निफिकेंट डिजिट दिखाते हैं, तो इसी तरह से इस फाइव बैंड capacitor में पहले के दो जो कलर बैंड्स हैं वो हमें क्या दिखा रहे हैं, वो सिग्निफिकेंट डिजिट दिखा रहे हैं, जबकि जो थर्ड कलर बैंड है वो हमें क्या दिखा रहा है, मल्टीप्लायर दिखा रहा है। फोर्थ कलर बैंड जो होता है वो टॉलरेंस लिमिट दिखाता है और सबसे आखिर वाला कलर बैंड जो है वो हमें वोल्टेज लिमिट दिखाता है। तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सिमिलर चार्ट है जैसे हमने Resistor के केस में देखा था। तो ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट चार्ट है, तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके capacitor में capacitance की वैल्यू मेंशन नहीं है। ओके, चलिए एक example की मदद से इसको और बेहतर तरीके से समझते हैं। तो आपके स्क्रीन पे यहाँ पे capacitor दिया गया है और इसके capacitance की वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। तो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, पहले केस में देखिए, पहले केस में पहला जो कलर बैंड है वो आपका पहला कलर बैंड कौन सा है, रेड कलर का कलर बैंड है। तो अगर आपका फर्स्ट जो कलर है वो रेड हो तो हमें नंबर क्या लेना है, नंबर हमें लेना है टू, राइट। सेकंड कलर देखिए, सेकंड कलर कौन सा है, यहाँ पे सेकंड कलर है ब्लू। तो ब्लू के लिए हमें कौन सा नंबर लेना है, ब्लू के लिए हमें जो नंबर लेना होता है वो नंबर हमें लेना होता है सिक्स। तो ब्लू के लिए मैंने नंबर ले लिया सिक्स। तो टोटल हमारा सिग्निफिकेंट डिजिट क्या हो गए, टू और सिक्स। ओके, हमें पता है कि सिग्निफिकेंट डिजिट्स को हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं मल्टीप्लायर से। मल्टीप्लायर के प्लेस पे अगर आप देखें तो मल्टीप्लायर के प्लेस पे तीसरा कलर बैंड जो है हमारा वो ऑरेंज कलर का है। तो ऑरेंज कलर अगर आप मल्टीप्लायर के प्लेस पे हो तो हमें मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या लेनी है, हमें मल्टीप्लायर की वैल्यू थाउजेंड लेनी होती है। तो छब्बीस को मल्टीप्लाई करना है थाउजेंड से, राइट। तो यहाँ तक तो हमें capacitor की वैल्यू मिल गई छब्बीस हजार। ओके, नेक्स्ट इसके बाद आप देखिए कौन सा कलर बैंड है। इसके बाद नेक्स्ट जो कलर बैंड है वो है आपका व्हाइट। तो व्हाइट कलर का हमारा चौथा कलर बैंड है, तो यहाँ पे हम लोग व्हाइट लिख देते हैं। चौथा कलर बैंड हमें क्या बताता है, चौथा कलर बैंड हमें टॉलरेंस बताता है। तो अगर टॉलरेंस वाले कलर बैंड में अगर व्हाइट कलर दिया गया है तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो capacitor है उसका टॉलरेंस लिमिट कितना है, उसका टॉलरेंस लिमिट है प्लस माइनस दस परसेंट, राइट। ओके, और सबसे लास्ट में, सबसे लास्ट का कलर कौन सा है, सबसे लास्ट में जो कलर है वो है रेड कलर। अगेन तो रेड कलर लास्ट में दिया गया है, तो रेड कलर से हमें क्या पता चलेगा, रेड कलर से हमें इस capacitor का वोल्टेज लेवल पता चलेगा कि कितना वोल्टेज लेवल तक हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस capacitor की जो वोल्टेज लिमिट है दैट इज 250 वोल्ट। तो इस तरह से हमने क्या देखा, इस तरह से हमने कैपेसिटर्स की colour coding को डिकोड करना सीखा। दोस्तों एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट जो हमें याद रखनी है कि ये जो सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं हमारे, सिग्निफिकेंट डिजिट्स को जब हम मल्टीप्लायर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे हमारा नंबर क्या आया था 26,000। तो ये जो 26,000 है, ये 26,000 कैपेसिटर की वैल्यू आई है, पर ये जो वैल्यू है ये वैल्यू किसमें होती है, पिको फैरेड में होती है। तो ये चीज़ हमें भूल नहीं जाना है, जब भी आप आंसर लिखें तो हमेशा याद रखें कि ये जो वैल्यू आई है ये आपकी पिको फैरेड में आई है। तो इसको जिस भी सूटेबल फॉर्म में आप कन्वर्ट करना चाहें तो कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। सेकंड example मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप इस capacitor का capacitance मुझे कैलकुलेट करके कमेंट करके बताइए कि इस capacitor का capacitance क्या होगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। एक और जो इंपॉर्टेंट चीज है, कई बार कैपेसिटर्स के ऊपर इस तरह के नंबर भी आपको देखने को मिलते हैं, मतलब डायरेक्ट colour coding नहीं लिखी होगी, ना ही capacitance की वैल्यू लिखी होती है, बस सीधे सीधे क्या दिया जाता है, सीधे सीधे आपको इस तरह से नंबर लिख दिया जाता है। तो ये भी बहुत सिंपल है। इसमें देखिए जनरली आपको टू डिजिट देखने को मिलेंगे या फिर थ्री डिजिट देखने को मिलेगा।
अब ये टू डिजिट और थ्री डिजिट का क्या मतलब है? दोस्तों, इस टू डिजिट और थ्री डिजिट की मदद से हम इजीली किसी भी capacitor की capacitance की वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए, अगर मान लीजिए कि आपका जो कंडेंसर है या capacitor है उसमें सिर्फ दो डिजिट्स लिखे हैं, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे सिर्फ टेन लिखा होता तो उसका क्या मतलब होता कि इसमें वन और जीरो जो क्या है वो आपके सिग्निफिकेंट डिजिट है, जबकि तीसरा डिजिट जो होता है वो हमें क्या बताता है, वो मल्टीप्लायर बताता है। तो अगर एक टू डिजिट capacitor है तो उसमें मल्टीप्लायर की वैल्यू तो होती नहीं है, तो उसमें डायरेक्टली जो वैल्यू आपको दी गई है वो capacitor की capacitance वैल्यू डायरेक्ट दी गई है और ये वैल्यू पिको फैरेड में होती है। तो अगर मान लीजिए एक capacitor के ऊपर लिखा है टेन लिखा है तो इसका मतलब ये है कि ये जो capacitor है इसकी वैल्यू टेन पिको फैरेड है। ऑलराइट, एक्चुअली ये जो capacitor है वो थ्री डिजिट capacitor है, इसमें वन जीरो थ्री का क्या मतलब है, वन और जीरो तो क्या है, वन और जीरो आपके सिग्निफिकेंट डिजिट है, जबकि जो थ्री है वो आपका मल्टीप्लायर है। अब मल्टीप्लायर को कैसे लिखना है, मल्टीप्लायर का मतलब ये जो थर्ड डिजिट होता है वो मतलब उसका मतलब ये होता है कि ये ten raise to power three है। Example के लिए अगर यहाँ पे लिखा होता है एक सौ चार, तो इसका क्या मतलब होता है, वन और जीरो आपके सिग्निफिकेंट डिजिट होते और ये जो तीसरा डिजिट है ये मल्टीप्लायर होता है, तो हमें ten raise to power four लिखना होता। जो भी तीसरा डिजिट होगा वो टेन की पावर में लिखना होता है, राइट। तो एक सौ तीन का क्या मतलब है कि ये जो capacitor है ये आपका क्या हो गया, दस इंटू में हजार, तो दस हजार पिको फेरेड। तो अगर आपको कलर बैंड्स के फॉर्म में capacitor दिया है तो आप इस चार्ट की मदद से capacitance की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, और अगर आपको नंबर्स के फॉर्म में capacitor पे लिखा गया है तो भी आप बहुत आसानी से इस वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। दोस्तों, capacitor से जुड़ा हुआ एक और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है वो है charge store और energy stored inside the capacitor. एक capacitor एनर्जी को इलेक्ट्रिकल फील्ड के फॉर्म में स्टोर करता है और इस स्टोर्ड एनर्जी को अगर हमें निकालना है तो हम कैसे निकाल सकते हैं, इस फॉर्मूले की मदद से हम लोग निकाल सकते हैं, जो कि होती है half C V square, right. तो अगर हमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक capacitor के अंदर स्टोर्ड एनर्जी की वैल्यू बताइए तो वो होगी half C V square. Okay, चलिए कुछ न्यूमेरिकल्स करते हैं जो भी अभी तक फॉर्मूले हमने पढ़े उसके बेसिस पे। पर न्यूमेरिकल्स पे जाने से पहले सभी फॉर्मूलेस को एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करने में आसानी हो। देखिए, पहला फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा था capacitance के लिए, मैंने पहला एक फॉर्मूला आपको बताया था C is equal to Q by V. Second एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था C is equal to epsilon A by D. तीसरा हमने फॉर्मूला पढ़ा था capacitive reactance का, वो क्या था, one by two pi F C, right. और टू पाई एफ को हम लिखते हैं ओमेगा, तो वन बाई ओमेगा सी भी लिख सकते हैं उसको। चौथा फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा, energy stored in the capacitor, तो इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है हाफ सी वी स्क्वायर. तो ये चार फॉर्मूले अभी तक हमने पढ़े हैं और इन्हीं फॉर्मूले की मदद से हम लोग आगे के आने वाले न्यूमेरिकल्स को भी करेंगे। तो चलिए इस न्यूमेरिकल को समझते हैं। लिखा है find the capacitance of a capacitor that requires 0.4 coulomb charge to charge it to a voltage of 25 volt और 25 वोल्ट। यानी एक capacitor के capacitance की वैल्यू को हमें बताना है, जिसमें हमें यह दिया गया है कि इस capacitor का जो चार्ज है इसकी वैल्यू है 0.4 कूलम और ये बताया गया है कि इसकी जो वोल्टेज की वैल्यू है वो कितनी है, वो है 25 वोल्ट। तो इसकी मदद से आप सीधे-सीधे capacitor की वैल्यू को निकाल सकते हैं। काफी इजी न्यूमेरिकल था। तो मैंने आपको पहले भी बताया था capacitor से जुड़े हुए जो भी न्यूमेरिकल्स होते हैं वो बहुत ईजी हैं अगर आपको ये फॉर्मूले याद हो। तो ये चारों फॉर्मूले आपको याद रखना है। ये कैलकुलेशन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप इजीली इस कैलकुलेशन को करके मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ये इस सी की वैल्यू क्या आई। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो आज का सेशन था ये आपको पसंद आया होगा और इस चैप्टर में हमने Resistor, Inductor और कैपेसिटर्स को बहुत अच्छे से कवर करने की कोशिश करी है। तो हमारे जो प्रयास है वो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर कोई भी आपका क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप अपने क्वेश्चंस और क्वेरीज को हम तक ज़रूर पहुंचाइए। हमारी टीम आपको आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।